नमस्कार दोस्तों, Sumit Bhardwaj Classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम जो नंबर सिस्टम का पार्ट नंबर हमारा थ्री है, आज पार्ट नंबर थ्री में करेंगे हम बार से रिलेटेड। बार से रिलेटेड जितने भी प्रश्न आते हैं सभी ट्रिक से करेंगे, अक्सर पूछ लिया जाता है इसमें, ठीक है। तो आज अपना नंबर सिस्टम में कौन सा पार्ट रहेगा, पार्ट नंबर थ्री, और टॉपिक का नाम क्या रहेगा, बार, ठीक है। बार का मतलब क्या, आपने किसी भी नंबर के ऊपर देखो, पहले मैं सिंपल बता देता हूँ। मान लो मैंने छः सौ पिछहत्तर लिखा, किसी के भी ऊपर आपने ये इस तरीके का दिखाई दिया होगा तो ये क्या होता है, बार बोला जाता है इसको, ठीक है, समझ गए। अब देखो शुरू करते हैं ट्रिक से। मान लो पहला क्वेश्चन है कि हमारा कि जीरो पॉइंट, ठीक है, three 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 और इसी तरह यह संख्या चली जाती है। तो बोलता है कि बताओ इसको पी खो पी क्यू की फॉर्म में लिखो। किस फॉर्म में लिखो, पी और क्यू की फॉर्म में लिखो, ठीक है। तो क्या मतलब, जिस नंबर का, देखो जिस नंबर का बार बार रिपीट हो रहा हो तो हम उसको क्या बोल देते हैं। मान लो देखो इसमें किस नंबर का बार बार रिपीट हो रहा है, तीन जो है वह बार बार रिपीट हो रहा है, तो इस तीन को मैं लिख देता हूँ कि जीरो पॉइंट थ्री के ऊपर बार लिख देता हूँ। इसका मतलब क्या कि जो नंबर बार बार रिपीट हो रहा है तो बार का मतलब क्या है कि यह नंबर ये तीन के ऊपर जैसे कि मैंने बार लिख दिया तो इसका मतलब क्या है कि जो तीन है यही बार बार रिपीट हो रहा है। बात आई समझ में, क्लियर है या नहीं आई बात समझ में? देखो अब, अब देखो इसको पी क्या होगी फॉर्म में कैसे लिखेंगे, तो जीरो पॉइंट तीन बार को हटाने के लिए जितने भी नंबर के ऊपर बार लिखा हुआ है उतने ही नीचे हम क्या लिख देंगे, नौ लिख देंगे। फिर से सुनो, जितने भी नंबर के ऊपर बार लिखा हुआ है उतने के नीचे हम क्या लिख देंगे, नौ लिख देंगे। तो कितना हो गया, तीन बटे नौ हो गया, तो तीन एकम तीन और तीन तिया नौ, तो पी क्या होगी फॉर्म में क्या आंसर आ गया, एक बटे जो तीन है वह हमारा आंसर आ गया। समझे मैंने क्या बताया कि जो नंबर बार बार रिपीट हो रहा है उसके ऊपर हम क्या लगा देते हैं, बार लगा देते हैं। और बार हटाने के लिए क्या करते हैं हम, जितने भी नंबर पर बार लगा हुआ है उसको हटाने के लिए हम उतने ही नीचे क्या लगा देते हैं, नौ लगा देते हैं। तो तीन जो है बार बार रिपीट हो रहा था तो मैंने क्या किया, तीन को बार बना लिया। बार का मतलब क्या, तीन नंबर बार बार रिपीट हो रहा था तो मैंने इसके तीन के ऊपर क्या लगा दिया, बार लगा दिया। अब मैं क्या करता हूँ, इस बार को हटाने के लिए क्या करता हूँ, जितने नंबर पर बार लगा है, कितने नंबर पर बार लगा है, तीन ओनली, एक नंबर पर बार लगा है तो इसका मतलब क्या है, मैं उतने ही नीचे क्या लगा दूंगा, नौ लगा दूंगा। तो हमारा क्या आंसर है, पी क्यू की फॉर्म में निकल के आ जाएगा। ये बात तो मेरे ख्याल से क्लियर है। अब देखो नेक्स्ट, देखो एक और इसी टाइप पर करवाता हूँ, फिर नेक्स्ट टाइप बताता हूँ आपको। मान लो मैं बोल दूँ कि zero point one two three one two three one two three, तो मैंने क्या बताया कि जो नंबर बार बार रिपीट हो रहा था तो उसके नीचे मैं क्या लगा देता हूँ, उसके ऊपर क्या लगा देता हूँ, मैं बार लगा देता हूँ। तो इसको तो आपने देखा कि यह नंबर फिर दिया मैंने, इसमें क्या बताना है, वही पी क्यू की फॉर्म में बताना है। भाई क्या बताना है कि पी क्यू की फॉर्म में लिखो। तो पी क्यू की फॉर्म में लिखने से मैंने बताया था जो नंबर बार बार रिपीट हो उसके ऊपर क्या लगा देंगे, बार लगा देंगे। तो देखो बार बार रिपीट कौन सा नंबर हो रहा है, वन टू थ्री, फिर वन टू थ्री, फिर वन टू थ्री। इसका मतलब क्या है कि वन टू थ्री के बाद फिर रिपीट हो जाता है, फिर रिपीट हो जाता है। तो मैं क्या लगा देता हूँ, zero point one two three, तीनों नंबर रिपीट हो रहे हैं तो तीनों के ऊपर क्या लगा दूंगा, बार लगा दूंगा। अब इस बार को हटाने के लिए पी क्यू की फॉर्म में लिखने के लिए मैंने एक चीज़ बताई क्या, कि ऊपर जो ये नंबर है सेम लिखो, नीचे क्या लिखना है, बार हटाने के लिए जितने नंबर पर बार है उतने क्या लिख दो, नो लिख दो। तो कितने नंबर पर बार है, एक दो तीन, तीन नंबर पर बार हो तो मैं तीन बार क्या लिख दूंगा, तीन बार नो लिख दूंगा। यहाँ तक कर लिया। अब मैं इसको कट करूंगा तो कितना आएगा मेरा, फोर्टी वन अपॉन कितना आ जाएगा, थर्टी, ठीक है, थ्री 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 आ जाएगा। तो जो पी क्यू की फॉर्म में आएगा यह मेरा राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से जो सिंपल है, जो बार का जो पहली स्टार्टिंग होती है यहीं से होती है। तो ये सिंपल वाला तो आप बार का समझ गए होगे मेरे ख्याल से, आप क्लियर हो, ठीक है। आगे टफ टफ क्वेश्चन करते चले जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। देखो यहाँ से यहाँ तक हो चुका है, आपको समझ भी गए होगे और पहले भी बताओगा कुछ बच्चों को, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट टाइप आती है। नेक्स्ट टाइप में क्या है कि मान लो कि zero point one two three two three two three इसी तरह चलता जाता है। तो पूछा उसने पी क्यू की फॉर्म में बताओ। तो मैंने क्या बोला था कि जो नंबर बार बार रिपीट हो उसके ऊपर क्या लगा दूंगा मैं, बार लगा दूंगा, ठीक है। तो आपने देखा कि two three two three two three है, मतलब कि जो ट्वेंटी थ्री है यह बार बार क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। तो जो नंबर है, वैसे नंबर कितना है, वन टू थ्री, तो वन टू थ्री जो है यह तो नंबर है, और रिपीट कौन सा हो रहा है, two three two three two three. तो जो नंबर बार बार रिपीट हो उसके ऊपर क्या लगाते हैं हम, बार लगाते हैं, ठीक है, क्लियर। मतलब कि एक तो रिपीट नहीं हुआ तो एक के ऊपर तो मैं बार नहीं लगाऊंगा, तो रिपीट कौन सा नंबर हुआ, टू थ्री हुआ, तो जो नंबर रिपीट होता है उसी के ऊपर क्या लगाते हैं, बार लगाते हैं। तो वन टू थ्री पे मैंने ओनली किसके ऊपर बार लगा, टू थ्री पे लगा। अब इसको क्या करना है, पी क्यू की फॉर्म में लिखना है। यहाँ तक तो आप समझ चुके हो कि जो नंबर दे रखा है उसको एज it is लिखो, ठीक है, और जितने नंबर के ऊपर बार है उसको उसके नाम के कितने नो लिखो, उतने ही नो लिखो। कितने नंबर पर बार है, एक दो, दो बार बार है तो दो क्या लिख दूंगा मैं, नो लिख दूंगा। पर अब देखो वो ऊपरली टाइप थी, अब इसमें देखना है क्या करना है। पर अगर देख लो वन टू थ्री है, अगर टू थ्री के ऊपर बार है, जितने नंबर पर बार नहीं है, कितने नंबर पर बार नहीं है, एक नंबर पर बार नहीं है, तो ऊपरली संख्या में से तो मैं वह घटा दूंगा। क्या कर दूंगा, लेस कर दूंगा। कैसे, मान लो कि ये 123 है, 123 में से 23 पर बार है, तो 123 तो लिख दिया मैंने, किसके ऊपर बार नहीं है, एक के ऊपर बार नहीं है, तो 123 में से मैं क्या कर दूंगा, एक तो घटा दूंगा, ऊपर तो ये हो गया, और नीचे क्या करना है कि जितने नंबर पर बार है उतने तो नौ, और जितने नंबर पर बार नहीं है उतने नाम की क्या लिख देंगे हम, जीरो लिख देंगे। तो कितने पर बार नहीं है, एक पर बार नहीं है, तो इसके नाम की क्या लिख दूंगा मैं, जीरो लिख दूंगा। क्लियर। फिर देख लो, बता देता हूं, यहाँ नोट डाल के लिख भी लो कि जितने नंबर पर बार है, जितने नंबर पर बार है उनके नौ, और जिन पर नहीं है, जिन पर नहीं है उसकी नाम की क्या, जीरो। और ऊपर क्या करना है कि पूरी संख्या में से जितने पर बार नहीं है क्या कर दूंगा, घटा दूंगा। ये आप नोट डालकर लिख सकते हो, आपको आगे याद रहेगा। देखो पूरी संख्या कितनी थी, 123 थी। 123 में से किस पर बार नहीं है, ओनली एक पर बार नहीं है, तो 123 में से मैं क्या लेस कर दूंगा, वन लिख दूंगा। मान लो मैं यह लिख देता 123 में से ओनली तीन पर बार होता, तो फिर मैं क्या करता कि 123 है जो उसमें से मैं 12 लेस करता, ठीक है। तो देखो अब इस पे क्या है, दो और तीन पे बार है, तो 123 में से मैंने एक लेस कर दिया। अब जितने नंबर पर बार है उनके नाम की क्या लिखने हैं, नौ लिखने हैं, और जितने पर बार नहीं है उसके नाम की क्या लिखनी है, जीरो लिखनी लिखनी है। तो यह संख्या हमारी क्या आ गई, एक सौ बाईस बटे नौ सौ नब्बे आ गई। अब एक सौ बाईस बटे नौ सौ नब्बे को आप कट करोगे तो यह हमारे पास sixty one upon four nine five जो है यह हमारा राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट टाइप ये थी, शायद आप ये भी समझ गए होगे, नहीं समझे हो तो मैं नेक्स्ट करवा देता हूँ और आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। देखो देखो मान लो कि next one two three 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 इसी तरह यह नंबर चलता जाता है, तो बताओ पी क्या होगी फॉर्म में लिखो, ठीक है, लिख दोगे आप कैसे, ये तो आप तक को अब तक क्लियर हो चुका है कि जितने नंबर है, कितना नंबर है, वन टू थ्री है, लिख दिया। अब देखो रिपीट कौन सा हो रहा है, थ्री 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 थ्री, कौन सा रिपीट हो रहा है, थ्री थ्री रिपीट हो रहा है, तो जो नंबर रिपीट हो रहा है उसके ऊपर क्या लिख देता हूं मैं, बार लिख देता हूं, ठीक है। तो अब आपकी समझ में एक चीज आई क्या कि वन टू थ्री अपॉन जितने नंबर पर बार है उसके नाम का क्या, नो। यहाँ तक तो आपके दिमाग में क्लियर है स्टार्टिंग से। फिर मैंने पिछले सवाल में ये भी बताया कि जितने नंबर पर बार नहीं है उसके नाम की क्या लिखनी है, जीरो लिखनी है। तो एक दो, दो नंबर पर बार नहीं है तो इनके नाम की क्या लिख दूंगा मैं, जीरो लिख दूंगा। फिर मैंने एक चीज़ और बताई, जो पूरी संख्या है अगर जितने नंबर पर बार नहीं है उसमें से मैं लेस कर दूंगा। पूरी संख्या कितनी है, 123 है। बार कितने पर नहीं है, 12 पर नहीं है, तो मैं 12 क्या कर दूंगा, इसमें से घटा दूंगा। अगर मैं 12 और घटाऊंगा तो मेरे पास जो संख्या आएगी 111 बटे क्या आ जाएगी, 900 आ जाएगी। और मैं इसको कट करूंगा तो सैंतीस बटे मेरा पी क्यू की फॉर्म में 300 राइट आंसर निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से हम इस टाइप को भी सोल्व कर सकते हैं। मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे। समझ गए? कभी गलती करोगे? नहीं करोगे ना? नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट टाइप देखते हैं। अब देखो सभी में अब तक मैंने जितने भी सवाल करवाए सभी में एक चीज कॉमन थी, क्या? कि पॉइंट से पहले सभी में जीरो थी। पॉइंट से पहले सभी में क्या थी, जीरो थी। अब इस पॉइंट को हटाने के लिए अब देखो आगे किस तरीके से करना है। बाई चांस पॉइंट जीरो की जगह और कुछ आ जाए तो देखो, मान लो कि जो नेक्स्ट टाइप है, नेक्स्ट टाइप को मैं देता हूं कि y equal, ठीक है, 3.3 बार, उसने पहले ही मेरे को बार लगा के दे दिया है, पर आगे जीरो से पहले क्या दे दिया मेरे को, 3 दे दिया। तो उसने बोला कि बताओ फाइंड आउट द, क्या फाइंड करना है मेरे को, कि सिंपल है वही स्टार्टिंग से जो पूछते आ रहे हैं हम कि पी क्या की फॉर्म में लिखो, ठीक है। तो इसके दो तरीके हैं, दोनों तरीके मैं आपको बताऊंगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। एक तरीका तो ये है जो मैंने आपको ऊपर समझा दिया, कैसे कि पूरा नंबर कितना है, 33 है, सर लिख दिया। अब जितने नंबर पर बार नहीं है उसको क्या करना है, घटा दो। कितने नंबर पर बार नहीं है, 3 पर बार नहीं है, तो 3 को क्या कर देता हूं मैं, घटा देता हूं, ठीक है। अब अपॉन कितने के ऊपर बार है, 3 के ऊपर बार है, तो एक, एक ही अक्षर है बार, तो बार के नाम का हम क्या लिखते हैं, 9 लिखते हैं। अब दिक्कत यह आएगी कि सर अब इस 3 के ऊपर तो बार नहीं है, आपने इसके नाम की 0 क्यों नहीं लिखी? भाई इसके नाम की 0 इसलिए नहीं लिखी क्योंकि ये पॉइंट से पहले है, अगर पॉइंट के बाद नहीं है, पॉइंट के बाद तो संख्या यही गिनी जाएगी, क्लियर है। तो इसलिए मैंने इसके नाम की 0 नहीं लिखी। तो मेरा क्या आ गया इसमें निकल के, देखो 30 अपॉन क्या आ गया, 9 आ गया। तो इसको कट करूंगा तो मैं क्या आ जाएगा, दस अपॉन थ्री जो है पी क्यू की फॉर्म में आ जाएगा। दोबारा देखो इस सम को, एक तो स्टार्टिंग से बताता रहा हूँ कि पूरी संख्या को लो, कितना आ गया 33, जितने के ऊपर बार नहीं है उसको लेस करो, ठीक है। अब अपॉन में पॉइंट से पहले का सिस्टम नीचे खत्म हो जाएगा, इस तरीके से करोगे तो जो पॉइंट से पहले का सिस्टम है तो वो खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर बार नहीं है। बार किसके ऊपर है, इसके ऊपर। कितने अक्षर के ऊपर बार है, एक ही अक्षर के बार है, तो एक के नाम का मैं क्या लिख दूंगा, 9 लिख दूंगा। तो मेरा क्या है, पी क्यू की फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। एक दूसरा तरीका ये देखो, अगर आप इसको इस तरीके से बनाना चाहते हो जो सब मैं पहले करवा चुका हूँ, अगर आप इसको उसी तरीके से बनाना चाहते हो, क्या लिखता हूँ मैं कि three plus zero point three bar लिख देता हूँ। क्यों? इससे मान लो मैं इसको अलग बना लिया, मैंने इसको अलग बना लिया, दोनों इक्वेशन को अलग बना लिया, ठीक है। यह इक्वेशन कैसी बना ली मैंने, पहले वाली बना ली। पहले वाली कैसी देखो, जीरो वन टू थ्री इस तरीके से थी, तो मैंने क्या किया, जीरो पॉइंट तीन पे बार तो उसने दे ही रखा है, मैंने लिख लिया, ठीक है। तो इस थ्री के नाम का तो थ्री लिख लेता हूँ, जीरो पॉइंट थ्री बार ये तो आपको सोल्व करना आता है, क्यों? क्योंकि मैं शुरू से करवाता आ रहा हूँ। आप एक मिनट में लिख दोगे क्या कि तीन है और इस कितने के अक्षर के ऊपर बार है, एक ही अक्षर के बार है, तो इसके नाम का क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा। तो नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस और तीन क्या हो गया, तीस, तो तीस बटे नौ, इसको कट करोगे तो क्या हो जाएगा, दस बटे तीन। अब आप पे डिपेंड करता है, आप इस सम को किसी भी प्रकार से बना सकते हैं, ये आपके ऊपर है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट में आपका जो भी डाउट है और क्लियर हो जाएगा। देखो नेक्स्ट सम देखो बच्चा, नेक्स्ट में मैं बोलता हूं कि सिंपल है कि y इक्वल कितना, three point three five, three five के ऊपर क्या है, बार, तो find out the P Q की फॉर्म में लिखो। तो देखो मैंने दो तरीके बताए, एक तरीका तो मैंने बताया कि इस संख्या को आप क्या करो, पहले की तरह बना लो। पहले की तरह बनाने का मतलब क्या, three plus zero point thirty five के ऊपर बार। अब इसको सोल्व करोगे तो थ्री प्लस थर्टी फाइव, जितने अक्षर के ऊपर बार है, कितने अक्षर के ऊपर बार है, दो अक्षर के ऊपर बार है, तो नीचे दो क्या लिख दूंगा मैं, दो नौ के लिख दूंगा। तो इस तरीके से मैं सोल्व करूंगा, तो इसकी मल्टीप्लाई इससे करो और इसको जोड़ोगे तो क्या आ जाएगा मेरा निकल के तीन सौ जो बत्तीस है अपॉन नाइन्टी नाइन आ जाएगा। इसको आप कट करोगे तो आपका, कट करना चाहो तो कट कर लेना, अगर कट हो, कट तो होगा ही नहीं ये, ठीक है, तो कट नहीं होगा तो क्या हो जाएगा हमारा thirty three point two upon क्या आ जाएगा, नाइन्टी नाइन ही हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक तो मैंने ये तरीका बताया, दूसरा तरीका मैंने क्या बताया जो सिंपल है, आप शुरू से करते आ रहे हो, कैसे कि जो नंबर पूरा है पूरा लो, पूरी संख्या क्या है तीन सौ पैंतीस, ठीक है सर, ले ली मैंने, ठीक है। अब मैंने एक चीज़ और बताई कि जितने अक्षर के ऊपर बार नहीं है, ये तो मैं स्टार्टिंग से बता रहा हूँ सेकंड ट्रिक से ही, कि उसको क्या करना है, घटाना है। तो कितने के ऊपर बार नहीं है, तीन के ऊपर बार नहीं है, तो तीन को क्या कर दूंगा मैं, घटा दूंगा नीचे। जितने अक्षर के ऊपर बार है, कितने अक्षर के ऊपर बार है, दो अक्षर के बार है, तो नीचे क्या लिख दूंगा मैं, 99 लिख दूंगा। तो मेरा राइट आंसर क्या आ जाएगा, थर्टी तीन सौ बत्तीस अपॉन में नाइन्टी नाइन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। ये आपको पता चल गया है मेरे ख्याल से कि ये पॉइंट से पहले थ्री है तो इसलिए मैंने जीरो नहीं ली। अगर पॉइंट के बाद थ्री होता तो मैं इसके नाम की क्या लेता, जीरो लेता। क्लियर है? गलत करोगे नहीं कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो भाई, नेक्स्ट मैं एक डाउट और क्लियर कर देता हूँ, एक चलो एक सम और बता देता हूँ आपके लिए। मान लो कि मैंने मान लिया कि x बराबर है भाई three point two five seven और ओनली फाइव सेवन के ऊपर बार है, तो वही फाइंड आउट करना मेरे को क्या, p अपॉन क्यू की जो फॉर्म है इसमें मेरे को फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो मैंने एक सिंपल सी ट्रिक बताई है क्या, कि जितने अक्षर की जितनी एक संख्या है, कितनी संख्या है, बत्तीस सत्तावन जो है यह मेरी पूरी संख्या है, और जितने अक्षर के ऊपर बार नहीं है वह क्या करना है, घटाना है। तो कितने अक्षर के ऊपर बार नहीं है, थ्री और टू, तो थ्री और टू का मैं क्या कर दूंगा, लेस कर दूंगा। अपॉन में जितने अक्षर के ऊपर बार है, कितने के अक्षर ऊपर बार है, दो के ऊपर बार है, तो जितने के ऊपर बार होता है तो उसको नाम की मैं क्या लिखता हूँ, नो लिखता हूँ, ठीक है। अब देखो पॉइंट के बाद इसमें एक अक्षर है क्या, दो, और इसके ऊपर बार भी नहीं है, तो क्या लूंगा, अगर इसके ऊपर बार नहीं है तो बार के नाम की क्या लेते हैं हम, जीरो लेते हैं। क्या लेते हैं, जीरो लेते हैं। अब इसको आप देखोगे तो जो यह बन के आ जाएगी मेरी क्या आई, 325 अपॉन में 990 आ गया। अगर आप इसको कट करोगे तो जो है यह मेरी संख्या बन के आ जाएगी 215 अपॉन में 66 जो है यह मेरा बन के आ जाएगा। तो राइट आंसर क्या रहेगा, 215 अपॉन में 66 है जो मेरा बन के आ जाएगा। मेरे ख्याल से अब तो आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे, किस टाइप से आ सकता है, किस तरीके से बार में दे सकता है, कैसे आ सकता है, तो ये आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। अब देखो आगे देखते हैं, ठीक है। आगे देखो मेरे को संख्या दी उसने कि बताओ zero point zero thirty seven और इसके ऊपर क्या लिख दिया उसने, इन तीनों के ऊपर बार लिख दिया। तो उसने बत-, पूछा कि फाइंड आउट क्यूब रूट, क्या पूछा कि जो क्यूब रूट है उसको फाइंड आउट करो, तीनों के ऊपर लिख दिया। आपने एक बात शुरू से पता है, मैंने स्टार्टिंग से बताई है कि जो संख्या है वह एज इट इज लिखो। संख्या कितनी है, अब सैंतीस से पहले जीरो है तो इनका तो कोई मायने नहीं, तो संख्या तो ऊपर कितनी बनी, सैंतीस ही बनी। अपोन में देखो ये मत सोच लेना कि ये जीरो है तो जीरो के ऊपर तो इसने बार लगाया है, जीरो के ऊपर क्या लगाया इसने, बार, तो इसका मतलब कितने अक्षर के ऊपर बार हो गया, एक दो तीन, तीनों अक्षर के ऊपर बार हो गया। और एक बार का एक नौ लिखता हूं तो तीन बार का कितने नौ लिखूं, तीन नौ लिख दूंगा मैंने। क्लियर है। अब देखो अगर मैं इसको थोड़ा टुकड़े में तोड़ना चाहूं तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं। अगर आप थोड़ा हाँ दिमाग लगाओ तो 111 इंटू नाइन करूंगा तो मैं नौ सौ निन्यानवे आ जाएगा। अब मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि मेरे को कट करने में आसानी हो जाएगी। क्या हो जाएगी, आसानी हो जाएगी। तो ये कितने पे गया, तीन पे गया, तो नंबर कितना आ गया मेरा, एक बटे सत्ताईस आ गया। पर उसने पूछा क्या, क्यूब रूट। क्यूब रूट का मतलब क्या कि क्यूब रूट, देखो ये क्या हो गया, क्यूब रूट। अब देखो कितने का क्यूब रूट, 127 का। तो देखो 27 कैसे बनता है, अगर आपके ध्यान में हो तो three into three into three, देखो तीन तिया नौ, नौ तिया सताइस, तो 27 बन गया। तो इसी तरीके से मैं टुकड़े में तोड़कर इसको लिख सकता हूँ कि थ्री, ये तो क्यूब रूट हो गया, three into three into three क्या हो गया, 27 हो गया। तो क्यूब रूट का मतलब क्या हो गया कि जो क्यूब रूट क्या होता है, तीन बार, तो तीन बार हो गया तो किसका हुआ, वन अपॉन थ्री का हुआ। तो इसको हम डायरेक्ट लिख सकते हैं क्यूब रूट कितना आया हमारा, वन अपॉन जो थ्री है वह हमारा राइट आंसर आ गया। ठीक है, तो क्यूब रूट कितना आया, वन अपॉन थ्री, क्यों, क्योंकि थ्री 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 और ऊपर क्या है वन, तो कितना आया थ्री जो है मेरा वन अपॉन थ्री जो है यह राइट आंसर आ गया। ठीक है, या फिर आप इसको ये भी लिख सकते हो, अगर इसको आप बार में कन्वर्ट करना चाहो तो इसको बार में मैं ये भी लिख सकता हूँ कि zero point three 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 लिख सकता हूँ। अगर आप इसको तोड़ना भी चाहो तो फिर ऐसे भी लिख सकते हो कि जीरो पॉइंट थ्री बार। तो आप किसी भी तरीके से कर लो। अब देखो आप इस जीरो पॉइंट थ्री बार को सोल्व करोगे तो वही संख्या हमारी जो है वन थ्री बन के आती रहेगी और जो हमारा है राइट आंसर निकलाएगा। तो आप इस तरीके से कर सकते हो, इन सब को आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। जितने भी बार से रिलेटेड है, एक बार से कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर मान लो कि बार में दे दिया कि थ्री, ठीक है, ध्यान से देखना कि three two four five seven sorry five seven five seven five seven, ठीक है, और नीचे दे दिया फोर, ठीक है, और फोर दे दिया वन थ्री, नीचे दे दिया कि two one two one two one, इसको ऐड करना है। तो ऐड करने के लिए आपने कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। क्या जो नंबर बार बार रिपीट हो रहा है या फिर कई बार पेपर में क्या दिया मिलता है, ये तो मैंने सोल्व करके दिखा दिया। कई बार पेपर में ये मिलता है कि सिंपल सा बताओ कि three point two four five seven के ऊपर बार लिख देगा और प्लस में four point one three two one के ऊपर बार लिख देगा। तो इसका मतलब क्या, मैंने बताया कि थ्री पॉइंट टू फोर जिसके नंबर जिसके ऊपर क्या लिखा हो, बार लिखा हो, उसका मतलब क्या होता है कि भाई वही संख्या बार बार रिपीट हो रही है। तो फाइव सेवन क्या है, बार बार रिपीट हो रही है। तो फाइव सेवन इसके बाद ना दो बार कम से कम तो लिखना आपने, एक बार नहीं दो बार तो कम से कम लिखना है। तो अगली संख्या क्या है, फोर, फोर पॉइंट, तो वन थ्री, बार बार संख्या कौन सी रिपीट हो रही है, टू वन, तो दो बार तो ये भी कम से कम लिखनी है। तो इनको उठाओ और जोड़ दो, सात एक आठ, पाँच और दो सात, सात और एक आठ, पाँच और दो सात, चार तीन सात, दो और एक तीन, और पॉइंट कितना आ गया सात। अब पेपर में इस तरीके से तो मिलेगा नहीं, पेपर में बार लगा के मिला होगा, तो बार लगा के इसका आंसर क्या आ जाएगा, सेवन पॉइंट थ्री सेवन। देखो सेवन पॉइंट थ्री सेवन, फिर रिपीट क्या हो रहा है, सेवन एट सेवन एट, आगे ऐसे ही चलते जाओगे तो सेवन एट रिपीट होता रहेगा। तो सेवन एट के ऊपर क्या आ जाएगा, बार आ जाएगा, राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा। तो इस तरीके से ये अगर बाई चांस मान लो आप दो बार नहीं लिखते इसको एक बार लिखते तो आप खाली उत्तर में क्या लिख के आते, seven point three seven seven eight लिख के आते, जो कि आपका गलत हो जाता। अगर आपने दो बार लिखा, तीन बार भी लिख सकते हो, जितने के ऊपर बार है जोड़ने के लिए तीन बार लिख सकते हो, ठीक है, उसमें आसानी हो जाएगी। आपने दो बार लिखा तो आपने देखा कि बार बार नंबर कौन सा रिपीट हो रहा है, एट सेवन एट सेवन, ठीक है, तो इसलिए हमने क्या लिख दिया, बार लिख दिया। तो इसलिए मिस्टेक नहीं करनी है, ध्यान से करना है। तो thank you student, next part हम ये नंबर सिस्टम का भी करेंगे, अच्छा पार्ट करेंगे। ये आज का हमारा जो बार वाला पार्ट था ये कंप्लीट होता है।